Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पर फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। रात के नौ बज चुके हैं, इसका मतलब क्या होने वाला है अभी? All India mock test, ठीक है। और इस टेस्ट का आप लोगों को बहुत ज़्यादा इंतज़ार रहता है, ठीक है। यहाँ पे मैं पढ़ रहा था, रजनीगंधा का कहना है कि उसने पेमेंट करने के बाद उसको डाउनलोड का ऑप्शन नहीं आया। मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है, ऐसे बहुत लोगों को ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो देखिए क्या है ना कि जब आप गूगल स्टोर पे पेमेंट करोगे, पेमेंट हो गया आपका, फिर आप पहुंचोगे ना मेन पेज पे, तो वहाँ पर एक डाउनलोड आपको दिखेगा ऑप्शन में, आप देखना उसको ऊपर नीचे करके और डाउनलोड आएगा, तो फिर आप उसको डाउनलोड कर लेना आप, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। हालांकि मैं सोचा था कि एक वीडियो इस पे बना दे कि कैसे डाउनलोड करना है, क्योंकि मेल पे पूछता रहता है, बहुत लोगों को नहीं हो पाता है डाउनलोड। कोई नहीं, बट अब जो है हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सब लोग आ चुके हैं और तन्नू का कहना है कि seventy nine thousand, yes very good. यहाँ पर आपको बता दें कि आज आप लोगों के चैनल का सेवेंटी नाइन थाउजेंड सब्सक्राइबर हो गया है, सबको मेरी तरफ से कॉन्ग्रेचुलेशन। ओके चलिए गाइस, तो अब हम लोग अपना स्टार्ट करें क्या मॉक टेस्ट, या अभी वेट कर लें? सब लोग आ गए हैं, सबको मेरे तरफ से good evening, very good, good evening to all of you. चलिए तो स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना आज का सेशन। वेरी गुड, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको लगेंगे ट्वेंटी सेकेंड्स, बीस सेकेंड में इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। क्या होने वाला है इसका? वेरी गुड, फर्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर हो चुका है आपका, और देखिए टाइम हो गया आपका फिनिश। ये क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन को बनाना बहुत ही सिंपल था, बहुत सिंपल, बहुत बहुत बहुत। यहाँ देखिए सीधा सीधी बात था आपका कि यहाँ से देखिए, यहाँ three less three less three less, अब आपका थ्री में क्या आएगा, सी होगा आपका, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है आपका करेक्ट है। चलिए यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि इसको आपको डिक्शनरी के हिसाब से आपको जो है सीक्वेंस में लगाना है कि पहले कौन आएगा, तो इस तरीके से थर्ड नंबर पे कौन आएगा ये आपको बताना है, ठीक है। चलिए आपका टाइम स्टार्ट होता है ट्वेंटी सेकेंड्स में, बताइए कि तीसरे नंबर पे आपका कौन आने वाला है। क्वेश्चन नंबर टू आ चुका है आपके स्क्रीन पर।
और यहाँ हो गया आपका टाइम फिनिश। आज भी वही हुआ है कि नोटिफिकेशन जो है किसी को गया नहीं है। चलिए कोई नहीं, थोड़ा सा इसका ब्राइटनेस पहले थोड़ा इसका स्क्रीन इंक्रीज कर दें। हम्म चलिए यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर टू का आपका आंसर क्या होगा, ये होगा आपका आइसोलॉग्स। ये आपका तीसरे नंबर पे आने वाला है, जब आप अरेंज करेंगे तो थर्ड नंबर पे यही आएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है क्वेश्चन नंबर थ्री। यहाँ पर आपको इसको सॉल्व करना है विद इन 25 सेकेंड में। क्वेश्चन को ध्यान से बनाना है, 25 सेकेंड्स में इसको आपको सॉल्व करना है। हम्म, नोटिफिकेशन किसी को गया ही नहीं है। यूट्यूब का बदमाशी है और क्या बोल सकते हैं। और यहाँ हो गया आपका टाइम फिनिश। तीसरा क्वेश्चन बना आपका, देखिए बनाने का बहुत अच्छा इसका तरीका था। और यहाँ पर देखिए बहुत सारे लोगों का गलत आंसर आ गया, सुरजीत का और तमन्ना दोनों ने गलत किया है। चलिए बाद में सही है। यहाँ देखिए सर्वेंट, तो जो वॉवेल है ए होता है, ई होता है, आई ओ यू, ये पांच आपके वॉवेल होते हैं। इसका प्लेस वैल्यू 1 2 3 4 5, तो ये इसके प्लेस वैल्यू हो गए आपके वॉवेल्स के। बाकी कंसोनेंट का आपका सेम टू सेम रहेगा। एस का प्लेस वैल्यू 19 है, ई का प्लेस वैल्यू वॉवेल्स में आपका 1 था आपका। कंसोनेंट में आप देखेंगे तो आर का प्लेस वैल्यू 18 होता है। तो इसी तरीके से इसको बनाना था। और यहाँ अगर आप देखेंगे मैग्नीफाई तो 13 आएगा, 1 आएगा, जी का 7 होता है, एन का 14 होता है और आई का वॉवेल में प्लेस वैल्यू 3 होता है, जो कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पर करेक्ट है सबका। Very good. Question number 4 आपके स्क्रीन पर आ चुका है, जल्दी से इसको सॉल्व कीजिए क्वेश्चन नंबर 4 को। ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन है नहीं। और यहाँ हो गया टाइम फिनिश। यहाँ क्या था कि 11 इंटू फिफ्टीन वन सिक्सटी फाइव होता है और 11 इंटू नाइनटीन ये आपका 209 होता है। उसी तरीके से ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी देखेंगे तो 12 इंटू फिफ्टीन, ट्वेल्व इंटू फिफ्टीन आपका 180 हो गया और 12 इंटू नाइनटीन ये आपका 228 हो गया। तो यहाँ पर डी आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, वेरी गुड।
चलिए फोर का सी यहाँ पर सब लोगों का आंसर आ रहा है फोर का, लेकिन फोर का आंसर सी नहीं होगा, डी होगा। यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने गलत कर दिया है फोर का। इनफैक्ट सभी लोगों का आंसर यहाँ पर गलत आ रहा है। डी जो है बाद में चलकर कार्तिक का <clears throat> यहाँ पर 11 इंटू फिफ्टीन था और 11 इंटू नाइनटीन था, समझ रहे हैं? तो 12 इंटू फिफ्टीन और 12 इंटू नाइनटीन आपका ये आएगा, तो डी यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। ये आपका मिरर इमेज का क्वेश्चन है। चलिए 15 सेकेंड्स में इस क्वेश्चन को बनाइए और टाइम हो गया यहाँ पर फिनिश। यहाँ देखना है आपको कि मिरर इमेज है, यानी कि फाइव आपका लास्ट में आएगा, तो यहाँ नहीं है फाइव, फाइव वो भी आपका किसमें आएगा, अपोजिट में आएगा, ठीक है। इस तरीके से आपका फिगर बनेगा। तो ये वाला आपको दिख रहा है, ये आपका गलत हो गया, ठीक है। अब इन दोनों में आप मिला लीजिए, फाइव सेम है, जी सेम है, सेवन अपोजिट आ गया है, सेवन आपका ये वाला होगा वन वाला, तो यहाँ पर वन आपका करेक्ट है। तो फाइव का वन यहाँ पर ए सबका आ रहा है, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब इसको आपको बनाना है कितने सेकंड में, ट्वेंटी फाइव सेकंड्स में, ठीक है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है आपको और यहाँ हो गया टाइम फिनिश। क्वेश्चन नंबर सिक्स को हम कैसे बनाएंगे? क्वेश्चन नंबर सिक्स को बनाने के लिए 21 का स्क्वायर कीजिए, कितना होता है यहाँ पर, ठीक है, 441 और 441 माइनस फोर करेंगे 437 आता है। 33 का स्क्वायर, ठीक है, 1089, 1089 में माइनस फोर इतना आ गया। 11 का स्क्वायर 121 माइनस फोर करेंगे 117 आना चाहिए, ये नहीं है आपका, सी आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। इसमें ऑड वन आउट का क्वेश्चन है, क्या होने वाला है यहाँ पर? टाइम हो गया फिनिश। यहाँ देखिए सीधा सीधी है कि नॉन वायलेंस, ट्रूथ, पीस, ये सब आपके पॉजिटिव हैं। हेटर्ड जो है ये अलग है आपका, ठीक है, ये आपका जस्ट अपोजिट हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है क्वेश्चन नंबर एट, ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है। थर्टी फाइव सेकेंड में इसको बनाइए।
यहाँ हो गया आपका टाइम फिनिश। यहाँ देखिए प्लस का मतलब क्या हो गया, A is father of B, ठीक है, मल्टीप्लाई का मतलब हो गया A is brother of B, ये सब आपको दे दिया है, तो बस इसको आपको लगा देना है, समझ रहे हैं। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आपका सी जो है आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आता है ना बनाने, इसको सॉल्व करने की ज़रूरत तो नहीं है। नेक्स्ट है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन, क्वेश्चन नंबर नाइन बनाइए। और यहाँ हो गया आपका टाइम फिनिश। अब यहाँ पर आपका कैसे बनेगा, 128 यहाँ पर आपका आंसर करेक्ट है, ठीक है, 128, 128 राइट है। पहले दो इंक्रीज हुआ, फिर तीन इंक्रीज हुआ, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, फिर सत्रह आपका सब प्राइम नंबर आपका इंक्रीज होने वाला है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन, इसको बनाइए थर्टी सेकेंड्स में। चलिए यहाँ पे आपको कैसे बनाना था, यहाँ आपका देखिए twenty eight into thirty six divided by four, ठीक है। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे टू फिफ्टी टू आ जाएगा। फिर आपका thirty into thirty two divided by four तो आपका टू फोर्टी आ जाएगा। फिर यहाँ भी फोर से कीजिए नाइन और एटीन नाइन से आपका कितना हो जाएगा, वन सिक्सटी टू आपका हो जाएगा। तो यहाँ पर one sixty two correct answer है, ठीक है। नेक्स्ट आपका हो गया काउंटिंग फिगर का क्वेश्चन। अब इसमें कितने ट्रायंगल है ये आपको बताना है विद इन थर्टी सेकेंड्स में।
क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है ट्रायंगल फिगर का, और क्वेश्चन नंबर कितना है, 11 है। चलिए टाइम हो गया फिनिश। यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने हैं, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ब्यूटी कुमारी का आंसर डी आ रहा है। चलिए बहुत सारे लोग 20 दे रहे हैं, 22 दे रहे हैं, 18 दे रहे हैं। देखिए होना क्या है, ये फिगर को पहचानते हैं तीन ट्रायंगल वाला, तो यहाँ से तीन ट्रायंगल, इसमें से तीन ट्रायंगल, इसमें से तीन ट्रायंगल, इसमें से तीन ट्रायंगल, तो यहीं से आपका 12 ट्रायंगल हो गया है आपका, ठीक है ना, 12 ट्रायंगल। यहाँ से तीन ट्रायंगल आपका बनेगा, ये भी फिगर आपका है, तो 12 और 3 15 आपका हो गया, ठीक है। और उसके बाद देखिए यहाँ पर अगर आप बड़े वाले में जाएंगे तो यहाँ से भी तीन ट्रायंगल बनता है, तो 15 3 18 हो गया। और उसके बाद ये जो आपका बड़ा वाला ट्रायंगल है यहाँ पर, ठीक है, कौन सा बड़ा वाला, ये बड़ा वाला, ठीक है, और ये तो 20 हो गया आपका, तो 20 यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है, 20 I is your right answer. Next question है यहाँ पर कि beverage is related to tea, तो medicine is related to what. चलिए यहाँ देखिए बीवरेज जो है ये आपका टी है, मेडिसिन क्या है आपका, एनाल्जेसिक्स है आपका, ठीक है। इसका मतलब दर्द निवारक होता है, दर्दनाशक। तो आपका कितना है, 12 का बहुत सारे लोग डिजीज़ कह रहे हैं, तो डिजीज़ आपका नहीं होगा, ठीक है। एनाल्जेसिक्स जो है आपका राइट आंसर है, दर्दनाशक, ये आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 1 यहाँ पर राइट आंसर होगा कि जब टी जो आप पीते हो वो आपका बीवरेज ही है ना, पदार्थ पीन तरल। उसी तरीके से मेडिसिन आपका जो दिया हुआ है तो ये आपका क्या हो जाएगा, जो मेडिसिन खा के आपका प्रॉब्लम सॉल्व होता है ना, तो यही होगा आपका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया क्वेश्चन नंबर 13। चलिए यहाँ पे आपका जो है टाइम हो गया फिनिश। इसमें अलग कौन है, तो इसमें आपका डी जो है वो अलग है, ठीक है।
डी जो है यहाँ पर आपका करेक्ट हो चुका है, डी थर्टीन का डी आंसर सही है। देखिए इलेवन और यहाँ पर सिक्सटीन दिया हुआ है, ठीक है, eleven sixteen twenty one twenty six, देख रहे हैं पाँच पाँच पाँच, सब में पाँच पाँच इंक्रीज है। फिर यहाँ पर देखिए दो है, सात है, बारह है और सत्रह है, यहाँ भी पाँच पाँच का गैप है, यहाँ भी पाँच पाँच का गैप है, लेकिन यहाँ पे नहीं है। अठारह चार बाईस, आर से भी में चार का गैप है, तो यही आपका अलग हो जाएगा। थर्टीन का डी सही हो गया है। फोर्टीन का आंसर क्या होने वाला है, फोर्टीन का क्या होगा आंसर, सेवन थ्री ट्वेंटी नाइन, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, और देखिए यहाँ हो गया आपका टाइम फिनिश, ठीक है। यहाँ देखना है आपको सेवन है और यहाँ पर थ्री ट्वेंटी नाइन है, तो थ्री ट्वेंटी नाइन किसके नज़दीक है, सेवन का क्यूब कितना होता है, थ्री फोर्टी थ्री होता है सेवन का क्यूब। अब थ्री ट्वेंटी नाइन से कितना का डिफरेंस है, फोर्टीन का डिफरेंस है, ठीक है। तो ये फोर्टीन कहाँ से आ जाएगा, तो हम सेवन इंटू टू कर देंगे, इसको लेस कर देंगे। फिर आपका नाइन है तो नाइन का क्यूब कितना होता है, सेवन ट्वेंटी नाइन, और सेवन टू ट्वेंटी नाइन हो गया, और माइनस नाइन इंटू टू यानी कि एटीन कर देंगे, तो ये कितना आ जाएगा, नौ सौ सॉरी सात सौ ग्यारह आपका आंसर आ जाएगा। तो सेवन का डी यहाँ पर करेक्ट है और सबका करेक्ट आ रहा है। Very good. Question number fifteen, post police officer mother और फीमेल, यहाँ पर आपका करेक्ट क्या होगा। बहुत ध्यान से बनाना है इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। और देखिए टाइम हो गया फिनिश। इसका फिगर कुछ इस तरीके से आपका बनेगा कि फीमेल के अंदर में मदर तो आएगी, क्या जितनी भी फीमेल है मदर तो होगी ही होगी, मदर फीमेल ही होगी ना, तो अंदर में आ गई। अब देखिए यहाँ पर ये आपका बन जाएगा पुलिस ऑफिसर की, कुछ महिला जो है वो पुलिस ऑफिसर भी है, मदर पुलिस ऑफिसर है, और कुछ यहाँ पर फीमेल पुलिस ऑफिसर है, तो ये आपका डी जो है करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले, वेरी गुड, सबका सही आ रहा है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन और इसको ट्वेंटी फाइव सेकेंड में बनाना है।
टाइम हो गया यहाँ फिनिश। देखिए इसमें तो ऑल कंक्लूजन वन और थ्री जो है यहाँ पर आपका होगा, ठीक है, क्योंकि सभी प्राइज क्या है आपका मेडल है, और यहाँ पर क्या है कि some prize are certificate, some prize क्या है आपका सर्टिफिकेट है, सब आपका सम सम में दिख रहा है, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर लिटिल फ्रॉलिक अंकिता क्या कहना है, sir I want help, I really want to crack SSC this time, if I watch all your videos can I crack, sir please reply. मेरा वीडियो देखने के बाद और ख़ुद का उस पर वीडियो पे वर्क और सेल्फ स्टडी करने के बाद यही सिलेक्शन के लिए तो हंड्रेड परसेंट है कि आपका हो जाएगा, इससे ज़्यादा क्या करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। सेवनटीन देखिए, पता नहीं आपको क्वेश्चन ये दिख रहा है या नहीं दिख रहा है, ठीक है, बट देखिए यहाँ पर है आपको कि आपको बताना है कि जब इसको हम फोल्ड करेंगे तो कौन-कौन सा आपका बनेगा। ये देखिए वन है, ये फोर है, ये टू है आपका, यहाँ सिक्स है, यहाँ वन है, यहाँ थ्री है आपका, यहाँ फाइव है, यहाँ सिक्स है और यहाँ वन है, फिर ये टू है, सिक्स है और यहाँ थ्री है, दिख रहा होगा। तो जब हम इसको फोल्ड करेंगे तो कौन-कौन सा इसमें बन सकता है, यहाँ पर क्या होगा। कोमल का कहना है कि सर अब जो नहीं आएगा उसका आंसर फोर दे देंगे, सही हो ही जाएगा। वाह कोमल, क्या लॉजिक है। चलिए यहाँ आपका क्या होने वाला है, सेवनटीन का आपका आंसर आ जाएगा बी, सॉरी सी आपका बी सी जो है यही आपका बनेगा। जब हम इसको फोल्ड करेंगे तो आपका बी सी बनेगा, यानी कि ये और ये फिगर आपका बनने वाला है, ठीक है। सेवनटीन का B C, yes B C correct है आंसर, सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन। एटीन में क्या है कि किसी भी दो नंबर और दो आपका वैल्यू को चेंज करके कौन सा इक्वेशन करेक्ट होने वाला है। इस क्वेश्चन में टाइम लगता है तो इसलिए आपको टाइम दिया जाएगा। चलिए यहाँ हो गया आपका फिनिश। यहाँ देखिए कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन यानी कि मल्टीप्लाई और माइनस, इन दोनों का साइन अगर हम चेंज कर दें, जहाँ पर मल्टीप्लाई का साइन है वहाँ पर माइनस, जहाँ पर माइनस का साइन है वहाँ पर मल्टीप्लाई का साइन कर दें आप, और सिक्स और ट्वेल्व को, यानी जहाँ सिक्स है वहाँ ट्वेल्व और जहाँ ट्वेल्व है वहाँ सिक्स। अब हम इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो डेफिनेटली आपका यहाँ पर एट्टी आ जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट है। और बहुत सारे लोगों का आंसर आ रहा है, प्रिंस ने गलत कर दिया है, दीक्षा ने गलत कर दिया है, बहुत सारे लोग यहाँ पर दे रहे हैं।
देखो कंफ्यूजन क्या हो गया, यहाँ पर मल्टीप्लाई है, यहाँ पर प्लस है, बाकी सब सेम है। तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, आपको ऐसा नहीं है कि ये क्वेश्चन नहीं आता है, बट आपकी वजह से ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में गलत हो सकता है, तो इन सब का भी ध्यान आपको रखना है। तभी तो मैं आपको मॉक टेस्ट इतना करवा रहा हूँ, समझ रहे हैं। और कुछ दिन के बाद और रुक जाइए, अक्टूबर के टाइम में जो है और भी ज़्यादा मॉक टेस्ट आपके संख्या बढ़ जाएंगे मॉक टेस्ट के। क्वेश्चन नंबर 19, कैलेंडर डेट, तो उस हिसाब से और आपका क्या आने वाला है? Sir why are you sounding low today? चलिए टाइम हो गया फिनिश। तो यहाँ देखिए कि कैलेंडर में आपको डेट दिखता है, ऑब्वियस सी बात है, डेट कहाँ देखते हो आप, कैलेंडर में ही। उसी तरीके से टाइम आपको देखना हो तो कहाँ देखोगे आप, ऑब्वियस सी बात है क्लॉक में। तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर 19 का 3 हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलें, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 20 है आपका। 20 में आपका क्या होने वाला है, डिपेंड को यहाँ पर लिखा गया है इस कोड में, तो यहाँ पर ट्रैवल को क्या लिखा जाएगा, क्या होगा? बहुत सॉलिड क्वेश्चन है ये, बहुत सॉलिड क्वेश्चन है सर। इतना सर वीडियो बनाते हैं ना डेली, क्या बात। चलिए यहाँ देखिए, यहाँ पर 20 का बहुत खतरनाक लॉजिक है, बहुत खतरनाक। यहाँ देखिए, यहाँ कितना मस्त है कि जैसे डी का प्लेस वैल्यू कितना होता है, 4 होता है, समझ रहे हैं, डी का 4 होता है, तो 4 में हम 6 ऐड किए तो कितना आया, 10 आया। और 10 किसका प्लेस वैल्यू होता है, जे का होता है। तो लास्ट में देखिए जे है, फिर सेकंड में आपका ई है, ई का प्लेस वैल्यू 5 है, इसमें अब हम 5 प्लस करेंगे तो यहाँ पर आता है 10। 10 किसका होता है, जे का होता है, लास्ट में जे दिया है। फिर आपका देखिए पी दिया हुआ है, यहाँ पर पी है, तो पी में अब हम 4 ऐड करेंगे, ठीक है। तो पी का प्लेस वैल्यू 16 होता है, 16 4 20, तो यहाँ पर टी है। उसी तरीके से हम इसको कर रहे हैं, समझ रहे हैं। फिर आप उसी तरीके से ट्रैवल में करेंगे T R A V E L, तो ये सब जब आप करेंगे सेम प्रोसेस से तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आ जाएगा करेक्ट। और यहाँ देखिए, ठीक है, यहाँ पर निर्जा वेरी गुड, यहाँ पर भास्कर, सब लोगों का आंसर करेक्ट आ रहा है, ठीक है। अब हम चलते हैं इंग्लिश की तरफ। तो इंग्लिश का पहला क्वेश्चन आ चुका है आपके स्क्रीन पर। चलिए थोड़ा तेजी में बनाना स्टार्ट कीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन इंग्लिश का आ चुका है।
और यहाँ देखिए हो चुका है आपका टाइम अप। 21 का यहाँ क्या होगा कि my shoes were worn out so I had to buy a new one. तो यहाँ पर आपको क्या रखना है, न्यू वंस जो है आपका करेक्ट हो जाएगा, डी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि जो शूज़ है ये आपका प्लुरल नाउन है, ठीक है, तो प्लुरल फॉर्म ऑफ प्रोनाउन चाहिए, तो यहाँ पर वंस आपका होगा, ठीक है, और प्लुरल के साथ कभी भी हम आर्टिकल का इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो इसलिए ए को हम हटा देंगे। वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, क्वेश्चन नंबर 22, ये है आपका डायरेक्ट इनडायरेक्ट का क्वेश्चन। तो इसके लिए आपको 10 सेकंड, 10 सेकंड में बनाइए, थोड़ा चैलेंज को एक्सेप्ट कीजिए कि कितने आपके बनेंगे। देखिए 10 सेकंड के लिए ये क्वेश्चन था, यहाँ पर आप लोगों का सॉल्व भी हो गया होगा कि जैसे यहाँ पे आपका दिया हुआ है कि she said to me what, what आ गया आपका, तो आपको भी पता है व्हाट के साथ कुछ भी कनेक्टिंग नहीं लगेगा, ना डैट ना कुछ। तो देखिए यहाँ पर क्या है और इज लगा हुआ है, तो इज है तो वाज तो होगा ही आपका, इज वाला तो पहले कैंसिल कीजिए। यहाँ पर कहीं भी व्हाट तो आपको यहाँ पे जो है आपको लिखा ही हुआ नहीं है, यहाँ what time है तो यहाँ व्हाट हटा ही दिया है, डैट लगा दिया है, इसको भी स्किप कीजिए। ये भी आपका इंट्रोगेटिव में दे दिया है, she asked me what time my flight was the following day, ठीक है, तो यही तो आपका करेक्ट हो जाएगा, समझ रहे हैं, और ये आपका इनकरेक्ट है, ठीक है, विल भी दे दिया इसलिए, तो सी आपका करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड। तो यहाँ पर इनकरेक्टली यहाँ पर कौन आपका है, किसका स्पेलिंग आपको गलत दिख रहा है, किसका स्पेलिंग यहाँ गलत है। और यहाँ देखिए टाइम आपका अप हो गया है, यहाँ है आपका ये गलत, डी जो है ये गलत है। पार्टनर का स्पेलिंग क्या होता है, P A R T N E R, partner होता है, तो ये गलत है spelling. Very good. Next question चले हम लोग 24, यहाँ पर आपका कौन गलत दिख रहा है, आपका इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड है, यहाँ पर क्या आपको रॉन्ग दिख रहा है। टाइम हो गया है फिनिश। यहाँ पर जया जिया का कहना है कि sir C H S L 2021 registration कब शुरू होगी? 2020 पहले होगा ना, 2021 अभी थोड़ी ना होगा, अभी तो 19 का एग्जाम चल रहा है, फिर 20 होगा ना।
21 तो आपका सीईटी में होगा। यहाँ देखिए, यहाँ पे किसका स्पेलिंग गलत है? नेगोशिएट का गलत है। इसका स्पेलिंग क्या होता है? N E G O T I A T E आपका करेक्ट स्पेलिंग है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 25, ईडियम्स का क्वेश्चन है, ब्लो वंस ओन ट्रम्पेट। 10 सेकंड में बताना है, ब्लो वंस ओन ट्रम्पेट का यहाँ पर क्या होने वाला है? मतलब अपने मियाँ मिट्ठू बनना, praise one self, correct answer हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 26, कॉमन एरर का क्वेश्चन है, क्या होगा यहाँ पर? और राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका? बहुत सिंपल क्वेश्चन है कि यहाँ पर हो जाएगा लुकिंग एट, ठीक है। यहाँ जो लुकिंग एडी बडी लिखा हुआ है, लुकिंग के साथ आपका एट लगेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपका आ गया यहाँ पर 27, 27 में आपका क्या होने वाला है? ये है आपका एक्टिव पैसिव का क्वेश्चन। सर एडमिट कार्ड कब आएगा? एडमिट कार्ड एग्जाम से 10 दिन पहले आएगा आपका। यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? टाइम हो गया आपका फिनिश। यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट है, ठीक है। Martin drew a picture of the snow cap mountains, तो यहाँ पर आपका क्या आएगा? A picture of the snow cap mountains was drawn by Martin, ठीक है, समझ गए। तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 28 में। 28 आपका दिया हुआ है यहाँ पर सेंटेंस इंप्रूवमेंट का। चलिए इस क्वेश्चन को जल्दी से सॉल्व कीजिए आप। यहाँ हो गया आपका टाइम फिनिश, ठीक है। ही सिंग ऑलवेज जो लिखा हुआ है, यहाँ करेक्ट स्ट्रक्चर क्या होगा आपका कि ही ऑलवेज सिंग, ठीक है, when he is having a shower आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ये आपका करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन 29 में आपका सिनोनिम्स बताना है इम्प्लोर का। अच्छा क्वेश्चन पढ़ दीजिए, इम्प्लोर का क्या है? इम्प्लोर का सिनोनिम्स क्या होगा? इम्प्लोर का सिनोनिम्स क्या होने वाला है?
इम्प्लोर का हो जाएगा प्लीड आपका सिनोनिम्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हम लोग, क्वेश्चन नंबर आपका थर्टी है। विजिलेंट का आपका एंटोनिम्स क्या होने वाला है? विजिलेंट का एंटोनिम्स, विजिलेंट का एंटोनिम्स यहां पर कौन बताएगा? राइट आंसर यहां हो जाएगा रश, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चले हम लोग, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में एंटोनिम्स बताना है फ्लेक्सिबल का, ये तो काफी इजी है। Antonyms of flexible, what is the right answer? और इस तरीके से होता है टाइम फिनिश। इस फ्लेक्सिबल का होने वाला है स्टिफ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हम लोग, क्वेश्चन नंबर आपका थर्टी टू है। Everything that I like to eat are fattening, इसका आपका क्या होने वाला है करेक्ट? ये है आपका ग्रामेटिकल एरर क्वेश्चन है। क्या होगा, कहाँ पे एरर आपको दिख रहा है? बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये। चलिए आप मुझे बताइए इसका आंसर क्या होगा? वेरी गुड, आर फैटनिंग के जगह होगा इज फैटनिंग, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एवरीथिंग लगा हुआ है तो एवरीथिंग है तो सिंगुलर आएगा वर्ब आपका। नेक्स्ट आपका आ गया thirty two, a person very reversed in speech. अब a person very reserved in speech का आपका क्या होने वाला है? दस सेकेंड का ये क्वेश्चन है। चलिए यहाँ देखिए आपका क्या होने वाला है, यहाँ आपका होने वाला है रेटिसेंट जो है करेक्ट आंसर है, ठीक है, जो कम बोलता हो। स्पिल द बीन्स, इसका ईडियम क्या होगा? स्पिल द बीन्स का ईडियम, चलिए किसी का भेद खोल देना मतलब कि गिव अवे अ सीक्रेट जो है आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, फिल इन द ब्लैंक्स का क्वेश्चन है। यहाँ पर आपका क्या आएगा? The students went to their dash classes after the morning assembly. यहाँ पर करेक्ट आपका फिट क्या होने वाला है? The students went to their dash classes. Sir maths के लिए बताइए कुछ, मॉक में अच्छे नंबर नहीं आ रहे हैं। मैथ्स पे तो वीडियो भी बनाए हैं, देख लीजिए मैथ्स का स्ट्रेटेजी वाला वीडियो। टाइम हो गया फिनिश। रेस्पेक्टिव क्लास आपका करेक्ट हो जाएगा कि students went to their respective class correct हो जाएगा। रेस्पेक्टिव, रेस्पेक्टेड नहीं आपका, ठीक है। हे भगवान, थर्टी फोर का जो है यहाँ पर तो सब लोग गलत आंसर दिए हैं डी। अरे बा, यहाँ पे बहुत सारे लोग ने डी आंसर दिया है, जबकि रेस्पेक्टिव होगा। कोई पर्सन हो उसको, वो आपका हो गया रेस्पेक्टेड, आप उसकी रिस्पेक्ट करते हैं। Respected teacher, respected parents.
और रिस्पेक्टिव हो गया कि स्टूडेंट लोग असेंबली के बाद अपने अपने क्लासेस में जाएं। नेक्स्ट यहाँ पे आपका हो गया a place where clothes are kept, उस जगह को हम क्या कहते हैं? उस जगह को कहते हैं वार्डरोब, ठीक है। नेक्स्ट आपका आ गया एंड सिनोनिम्स, तो ग्लोरियस का सिनोनिम्स क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 36 है। ग्लोरियस का सिनोनिम्स क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 36 है, ग्लोरियस का सिनोनिम्स। तो ग्लोरियस का सिनोनिम्स क्या होने वाला है यहाँ पर? राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? स्प्लेंडिड जो है करेक्ट आंसर है। ग्लोरियस मतलब भी अच्छा होता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका है 37, ये है आपका सेंटेंस रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन। सर स्टैटिक जीके की कंप्लीट पीडीएफ दे दो, सारे पीडीएफ दिए हुए हैं, मेरे पास इतना टाइम नहीं रहता है ना कि हम अब खोजें बैठकर, इतना वीडियो बना चुके हैं, कहाँ कहाँ कौन फाइल रखे हैं, नहीं मिलता है। लेकिन ट्राई करेंगे, कोशिश करेंगे हम, टेंशन लेना नहीं है आपको। चलिए यहाँ देखिए टाइम हो गया फिनिश। करेक्ट आंसर आपका क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सी बी डी ए। भीमा से आपका सेंटेंस जो है स्टार्ट होगा, समझ रहे हैं, बी सॉरी सी बी हाँ डी ए, तो भीमा से स्टार्ट होगा, ठीक है। He spotted a rising disc shaped object, at first he thought it was a stuck kite. Next उसके बाद डी में आ जाएगा, ठीक है। तो ए आंसर आपका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 38, ये भी आपका सेंटेंस रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? मैथ्स की पीडीएफ दे दो, ठीक है, मैथ्स का पीडीएफ हम आज रात में आपको दे देंगे टेलीग्राम पे। चलिए टाइम हो गया फिनिश। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका question number 39, fill in the blanks का क्वेश्चन है। हिंदी वाले के लिए कुछ लिख कीजिए।
चलिए यहाँ हो गया आपका टाइम फिनिश। क्या हो जाएगा आपका? The government has warned the trader not to hold, जमा नहीं कीजिए ओनियंस को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 40, सॉरी ये अब आपका आ गया जीके। थोड़ा एक मिनट लाइक देख ले कि 200, अरे बा ये तो मात्र 113 लाइक्स है अभी तक, ये क्या हो रहा है, आगे बढ़ेगा ही नहीं। 112 हुआ, जब सबको मालूम है क्या करना है तो फिर इतना लेट क्यों हुआ, जल्दी से कीजिए। चलिए जीके स्टार्ट करते हैं हम लोग। The nitrogenous waste of human being is, यहां पर आपका क्या होने वाला है करेक्ट आंसर? चलिए यहां पे आपका करेक्ट आंसर क्या आने वाला है कि the nitrogenous waste of human being, उसको हम क्या कहते हैं? उसको कहते हैं यूरिया, ठीक है, यूरिया आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चले हम लोग, क्वेश्चन नंबर यहां पर 41 है, Equus asinus is the scientific name of, ये किसका साइंटिफिक नेम है? ये है डोंकी का साइंटिफिक नेम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, that is used for making chemical apparatus like beaker, flask etc. चलिए उसको कहते हैं हम लोग हार्ड ग्लास, ठीक है। नेक्स्ट हो गया आपका राष्ट्रपति भवन, ये कब आपका बना था? राष्ट्रपति भवन कब बना था? और यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा 1910 में आपका, ठीक है। नेक्स्ट है कि नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Santhara is a religious ritual of dash community, ठीक है। यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, ये आपका रिलीजियस रिचुअल है किस कम्युनिटी का? संथारा। नेहा का कहना है कि जीके टेस्ट आते ही नींद आने लगी। ये है आपका जैन लोगों का, ठीक है, जैन लोगों का यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, what will, which of the following will cause an increase in demand for a good, क्या कारण होता है?
डिमांड अगर बढ़ने लगे आपका तो इसके पीछे का छुपा राज क्या है, क्या कारण होता है आपका? राइट आंसर क्या हो जाएगा? जब सब्सटीट्यूट गुड्स का प्राइस अगर बढ़ जाए तब जो है डिमांड जो है उस प्रोडक्ट का आपका इंक्रीज हो जाएगा। समझ रहे हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर 46 में, the ionosphere overlaps which two layer of the atmosphere. यहाँ पे आपका क्या होगा? यहाँ होने वाला है आपका एक्सोस्फेयर और thermosphere, option number D. Next है आपका first country to appoint Lokpal और equivalent to a Lokpal is. पहला कंट्री कौन है? First country to appoint Lokpal और इक्विवेलेंट टू अ लोकपाल, ये था आपका स्वीडन, ठीक है। नेक्स्ट है आपका which are the oldest mountain in India. सबसे पुराना ओल्डेस्ट माउंटेन कौन है आपका? सर जी मेरी सी एच एस एल की एग्ज़ाम हो गई, क्या मुझे फिर से एग्ज़ाम सेंटर चेंज करने हैं क्या? वाह वाह अजय, नहीं है चेंज जरूरी है करना। कैसे चेंज करोगे, एग्ज़ाम खत्म हो गया तो जो रिमेनिंग पोस्टपोन्ड है मतलब अपडेट नहीं होते हो क्या? चलिए टाइम हो गया फिनिश। यहाँ पर आपका हो जाएगा अरावली जो है आपका सबसे ओल्डेस्ट माउंटेन है। नेक्स्ट है आपका which country is the largest producer of rice. Largest producer कौन है राइस का? तो वो है चाइना। नेक्स्ट है आपका who built Jama Masjid. Jama Masjid को किसने बनवाया था? ये बनवाया था शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज के लिए, जो आज बहुत सारे लड़कों का सरदर्द बन चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, battle of Haldi Ghati was found fought in the year. Battle of Haldi Ghati ये आपका लड़ा गया था किस साल? राइट आंसर हो जाएगा 1576 में। नेक्स्ट है आपका first Indian women to get Bharat Ratna. पहली महिला का नाम बताइए जिसको भारत रत्न मिला था। सर कहाँ कहाँ एग्ज़ाम सेंटर है कैसे पता चलेगा? ये तो आपको ऑप्शन जब आप उड़ीसा डालेंगे या आप बिहार डालेंगे वहाँ पे खुद आपको वहाँ पे जो है पॉपअप खुलेगा, आप देख सकते हैं वहाँ पर। तो पहली महिला जिसको भारत रत्न मिला उनका नाम है इंदिरा गांधी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, instrument for measuring low temperature is called. Low temperature को मापने के लिए हम किस इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं?
और उस इंस्ट्रूमेंट का नाम है क्रायोमीटर, जो है आपका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका at the time of emergency in 1975 who was serving as the president of India. 1975 में जो आपका इमरजेंसी लगा था उस वक्त भारत के प्रेसिडेंट कौन थे? भारत के प्रेसिडेंट उस टाइम पे थे फखरुद्दीन अली अहमद। क्या नाम था उनका? फखरुद्दीन अली अहमद। नेक्स्ट हो जाएगा आपका who is the author of the book my experiment with truth. इस बुक के ऑथर का नाम बताइए, माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ। और ये है आपका महात्मा गांधी, ठीक है। ऑथर कौन है? महात्मा गांधी। नेक्स्ट है आपका केविन डुरेंट, ये प्लेस कौन सा इंटरनेशनल स्पोर्ट्स खेलते हैं? दीपिका धिलोत का कहना है कि सर आपका कैसा भी वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं आता है, क्या कर सकते हैं? यूट्यूब से नहीं जाता है नोटिफिकेशन, तो आपको पता है ना कि 9 बजे से क्लास है, तो बस आप आ जाया कीजिए और दिन में 2-3 बार चेक कर लिया कीजिए कि हाँ वीडियो कुछ आया कि नहीं आया। तो ये आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर यहाँ पर कौन सा? बास्केटबॉल आपका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in eukaryotic cell synthesize of RNA takes place in the, ये कहाँ होता है? ये आपका न्यूक्लियस में होता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका in computer A L U stands for, A L U stands for what? A L U stands for what? बहुत सिंपल है, 5 सेकंड का क्वेश्चन है, इसका फुल फॉर्म आपको पता ही है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट जो है आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, Indian super league is associated with which sports. तो ये जो इंडियन सुपर लीग होता है ये आपके किस स्पोर्ट्स से संबंधित है? ये आपका संबंधित है किससे है? तो फुटबॉल से है आपका, ठीक है। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि who is the author of the hungry tide. The hungry tide के ऑथर का नाम आपको बताना है। प्रियंका कुमारी का कहना है कि सर नोटिफिकेशन आता है, बहुत अच्छी बात है। तो द हंग्री टाइड के ऑथर का नाम है अमिताभ घोष, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर टोटल 60 क्वेश्चन हो गया और आज भी परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। मैं थोड़ा कट ऑफ आप लोगों को बता दूँ कि कट ऑफ का क्या सीन है। रीजनिंग देखिए, और मैं आपको ये भी बता दूँ क्वेश्चंस कैसा लगा आपको।
क्योंकि आप सोचिए, अच्छा आपके नज़र में ये क्वेश्चन इजी है, हार्ड है, इजी है, मॉडरेट है या एडवांस लेवल का क्वेश्चन है, तो डेफिनेटली आपका जवाब होगा कि सर मॉडरेट से थोड़ा कम है। तो ये कहाँ का क्वेश्चन था? ये सारे क्वेश्चन तो आपके CGL 2019 के क्वेश्चन थे। ये सारे क्वेश्चन जो है थर्ड मार्च थर्ड शिफ्ट के पेपर थे आपका, थर्ड मार्च थर्ड शिफ्ट के पेपर थे ये जितने क्वेश्चंस मैंने किए हैं। ओके, 75 क्वेश्चंस में से 60 क्वेश्चन आपका यहाँ पर यही था। तो देखिए इसमें से जो है रीजनिंग जैसा था उसमें मेरे हिसाब से आज भी 17 तो होना ही चाहिए था, इंग्लिश जैसा था उसमें भी 17 होना ही चाहिए था, और जीके में अराउंड 15 वापस से मतलब 50 नंबर तो आपके होने चाहिए था। और जिन बच्चों को 55 प्लस आया है वो तो समझ लीजिए बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है। अब आप लोग अपना देख लीजिए क्या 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 स्कोर आया है आपका। सर मेरा मोबाइल में यूट्यूब ओपन करने पर नोटिफिकेशन आता है। मैथ्स, मैथ्स तो बोले थे ना कि कुछ दिन के बाद करेंगे। मैथ्स रुक जाइए, बस दो सेट मंडे से स्टार्ट कर देंगे। आज आपका हुआ ना, फ्राइडे है, कल आपका सैटरडे है, फिर आपका संडे है, मंडे से मैथ स्टार्ट स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पर देख रहे हैं सबका स्कोर 50 प्लस में ही आ रहा है, वेरी गुड। चलिए तो कल आपसे मिलते हैं। आज एक्चुअली थोड़ा सा लो फील कर रहे हैं, मतलब लो साउंड कर रहे हैं, थोड़ा सा है प्रॉब्लम है, बस 10-15 मिनट का, डेट्स वाई, और कुछ नहीं है। चलिए जीके मैराथन मोड नीड, ठीक है, तो बहुत अच्छी बात है। तो जीके का जो मैराथन है ना ये आपका और भी आएगा, टेंशन लेना नहीं है, समझ रहे हैं। सर कैसे देखते हैं अपना स्कोर, नियुक्ति जायसवाल। अरे भाई देखना कैसे है, आपको खुद पता चलेगा ना कि कितना आप गलत बनाए हैं और कितना आपका सही है, ये तो खुद करना पड़ेगा। चलिए कोई नहीं, good night all of you. आज का भी परफॉर्मेंस अच्छा था, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। कल आपसे लेते हैं वापस से लाइव सेशन, तो वहाँ पर आपसे बात करेंगे, ठीक है। संजय सिंह वेरी गुड, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है। चलिए।